Hello students, welcome to Magnet Brains. आ गए अपना नया चैप्टर लेकर। चैप्टर हमारा बड़ा इंटरेस्टिंग है, जैसे कि त्योहार, वैसे ही एक त्योहार हम लेकर आए हैं, पोंगल। पोंगल जो है ये त्योहार बहुत ही अच्छे से मनाया जाता है, मगर हर जगह अलग-अलग नाम से मनाया जाता है। एक ही दिन में होता है ये और हर स्टेट पे अलग-अलग नामों से बनाया जाता है। तो चलिए हम ये देखेंगे, ये जो है एक निबंध तौर पर लिखा गया है कि पोंगल में क्या-क्या होता है, कैसे-कैसे होता है, ये सब चीजें इस चैप्टर के अंदर हमको बताई गई हैं। ध्यान रखिए, निबंध तौर पर जो भी चैप्टर आते हैं आपके पास में, जैसे हम लोग एक एस्से लिखते हैं उसी तरीके से उसी विधा से ये पाठ लिखा जाता है। अब ये कैसे होता है, जैसे कि हम लोग कोई भी निबंध लिखते हैं तो निबंध में क्या होता है कि ये क्या चीज है, ये कैसे होती है, कैसे मनाई जाती है। जैसे होली का, जैसे हम लोग होली का निबंध लिखते हैं तो होली का त्योहार क्या है, कब आता है, कैसे मनाते हैं, इसमें क्या तैयारियां होती हैं, कितने दिन का त्योहार, भाई दो दिन का होता है, इससे पहले की तैयारी क्या होती है, इसके बाद क्या होता है, भाई दूज वगैरह भी रहता है। तो सब चीजें सारी बताई जाती हैं, कैसे मनाते हैं, क्या क्या पकवान बनते हैं सब। अब होली के ही आसपास अगर कोई और त्योहार उसी चीज उसी त्योहार को अलग अलग स्टेट में किसी अलग अलग नाम से बनाया जाता हो तो वो भी बताया जाता है। उसके पीछे की जो स्टोरी है वो बताते हैं हम लोग, स्टोरी बनाने का कारण बताते हैं। तो वही सब चीजें हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे है ये चैप्टर। भारत एक कृषि प्रधान देश है। भारतीय किसान का जीवन प्रकृति से जुड़ा रहता है, यानी जो भारतीय किसान है वो किससे जुड़ा हुआ है, प्रकृति से जुड़ा हुआ है। वह प्रकृति के साथ ही हंसता रोता है, नाचता गाता है। यानी कि प्रकृति जो है वो क्या कर देगी, आपको बहुत खुश भी रखेगी, अच्छे से रखेगी, सब चीजें होंगी। बुआई, सिंचाई, निराई आदि खेती बाड़ी के सारे काम वह मौसम के अनुसार करता है। यानी खे, आपको खेत में कब फसल बोनी है, उसमें सिंचाई करनी है, कब तुड़ाई करना है, ये सभी चीजें किस पे डिपेंड रहती हैं, मौसम पे डिपेंड रहती हैं। जब चारों तरफ हरियाली छा जाती है, वृक्ष लताएं फूलों से लद जाते हैं, तब मानव भी गुनगुनाने लगता है। जाहिर सी बात है, चारों तरफ का माहौल जब बहुत ही हरियाला होगा, खुशबूदार होगा, फूल होंगे, सब कुछ होगा, तो हम भी तो खुश होंगे ना। तो वही किसानों के लिए भी होता है, चारों तरफ हरियाली रहती है, सब कुछ अच्छा रहता है, तो वो भी बहुत खुश रहते हैं। जब खेत खलियान अनाज से भर जाते हैं तब उस, उनके पांव थिरक उठते हैं, वह उत्सव मनाने के लिए मचल उठता है। त्योहारों का जन्म यहीं से होता है। अब त्योहार क्यों मनते? जब हम बहुत खुश होते हैं, बहुत अच्छा फील करते हैं, सब होते हैं, तभी त्योहार होते हैं। तो कृषि प्रधान होने के कारण यहाँ कृषि पे डिपेंडेंट भी बहुत से त्योहार होते हैं। पोंगल भी उन्हीं में से एक है। क्या है, पोंगल नई फसल का त्योहार है। यह संक्रांति के दिन मनाया जाता है। तमिलनाडु का यह प्रमुख त्योहार है। तो कहने का यहाँ क्या मतलब है, ये पोंगल जो है ये कब मनाया जाता है आपका, संक्रांति के दिन। मकर संक्रांति मनाते हैं ना जनवरी में, तो ये उसी दिन मनाया जाता है।
और कहाँ मनता है? तमिलनाडु में, याद रखिएगा। यह जनवरी में मनाया जाता है। पोंगल में खेतों के सुनहरे रंग का नया धान कटकर किसान के घर आता है। तो क्या होता है, जो धान होता है ना वो उस दिन कट के पहली बार घर पर आता है। तो भाई जब फसल अच्छे से पक जाए, अच्छी हो जाए, किसान के लिए क्या है, फसल बहुत अच्छी हो, जब उस जिस दिन वो घर आएगी तो समझ लो उसी दिन उसका त्योहार है, तो वही चीज है, उस दिन ही वो फसल काट के पहले दिन घर लेकर आता है। गन्ने के खेत की फसल तैयार होती है। फिर क्या है, बगीचे में हल्दी का पौधा लहलहा उठता है। देखिए चारों तरफ है, गन्ना है, धान है, हल्दी है, इन्हें देखकर किसान का मन नाच उठता है। अब चारों तरफ उसके मन की सारी चीजें, सारी इतनी मेहनत उसकी जो है वो रंग लाई है, उसको इतनी खुशी हो रही है देखकर। उसके जीवन में मिठास आ जाती है। संक्रांति के दिन नए चावल का मीठा भात बनाकर सूर्य को चढ़ाया जाता है। क्या होता है, जो नया धान है उसका मीठा भात बनाया जाता है, और जब भात बनाया जाता है तो क्या होता है, वो ईश्वर को चढ़ाते, क्योंकि वो पहली फसल आया तो उसी का धान जो है बनाकर चढ़ाते हैं। इसी मीठे भात को पोंगल कहते हैं, और जो ये मीठा भात है इसी को हम लोग कहा, क्या कहा जाता है, पोंगल में जो खीर बनती है, पकाने का मतलब, पकाने का मतलब नहीं पानी में उसको एक खीर बनाने के तौर पर बोलते हैं, तो वही जो पकवान बनता है उसी को पोंगल कहा जाता है। इसी से त्योहार का नाम पोंगल पड़ा है। तमिलनाडु में पोंगल त्योहार पौष मास के आरंभ के चार दिनों तक मनाया जाता है। मतलब ये त्योहार चार दिन मनता है, ठीक है। पौष मास होता है ना, जनवरी में लगता है जब, तो वो कब जब लगता है तो वो उसके स्टार्टिंग के चार दिन मनता है। क्या होता है, पोंगल के पहले दिन भोगी का त्योहार मनाते हैं और पूरे घर की साफ सफाई की जाती। तो पहला दिन क्या हुआ, भोगी। हम्म उस दिन क्या हुआ भाई, त्योहार है तो घर के अंदर सब, सभी त्योहारों में साफ सफाई होती है। तो इन्होंने क्या बता दिया कि पहले दिन हम भोगी का त्योहार मनाते हैं, उस दिन पूरा घर साफ सुथरा, धुलाई पुताई रंगाई सब कुछ हो जाता है, अच्छे से साफ कर दिया जाता है घर को। इससे पर्यावरण स्वच्छ हो जाता है। पर्यावरण स्वच्छ का मतलब क्या हुआ भाई, आसपास सब कुछ स्वच्छ हो गया, सब अपने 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 घर साफ कर लेंगे तो चारों तरफ सफाई हो जाएगी, पर्यावरण स्वच्छ हो जाता है। भोगी के दिन शाम को बच्चे ढोल और बाजे बजाकर खुशियां मनाते हैं। घर साफ हो गया भाई, बहुत बड़ा घर साफ होना बहुत बड़ा, तो उस दिन सब खुश होते हैं, खूब ढोल ताशे नगाड़े बजते हैं। पोंगल के दिन घर आंगन में रंगोली से सजाते हैं। अब जैसे हम लोग दीपावली सजाते हैं, वैसे तमिलनाडु में वो क्या करते हैं, पोंगल के दिन सजाते हैं। पोंगल के दिन बाहर रंगोली बनाई जाती है। नहा धोकर सभी लोग नए कपड़े पहनते हैं। उस दिन सब कुछ नया होता है। आंगन में अंगीठी जलाकर नए बर्तन में पोंगल पकाया जाता है। अब आंगन में क्या रखते हैं, घर का जो आंगन होता है वहां पर अंगीठी रख दी जाती है और उस पे पोंगल का बर्तन चढ़ा दिया जाता है और उसमें खीर बनती, पोंगल बनता है धीरे धीरे। बर्तन में हल्दी का पौधा बांध दिया जाता है। अब जो बर्तन, जिस बर्तन में पकाया जा रहा है उसमें क्या कर देना है, हल्दी का पौधा बांध देते हैं।
गन्ने के रस में नई फसल का चावल पकाया जाता है। अब क्या था, धान था, हल्दी था और आपका क्या था, गन्ना था, ये तीनों फसल तैयार हुई थी। तो अब गन्ने का रस उस पतीले में जाना डाला जाता है और उसी में चावल पकता है धीरे धीरे। अब गन्ने का रस कैसे पतला सा होता है, चावल डाल के उसको धीरे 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 पकाया जाता है। वो जब चावल उबल कर ऊपर उठता है तो उसमें दूध डाल देते हैं। अब जैसे वो ऊपर आया, खौल गया, अच्छे से पक गया, फिर उसमें दूध डाल दिया जाता है। दूध के साथ उफनता हुआ पोंगल बर्तन के ऊपर से उमड़ता है और चारों तरफ रिस कर आंच में टपक जाता है। दूध होता है ना, जैसे हम लोग दूध चढ़ाते हैं घर में भगोने पे, तो क्या होता है, तेज आंच पे हो तो वो उफन के बाहर आने लगता है, गिर जाता है, बाहर हो जाता है। तो दूध डालते ही क्या होता है, जब वो खौलने लगता है तो वो बर्तन से उफन के बाहर आने लगता है और बाहर आते हुए सीधे क्या होता है, वो नीचे जो अंगीठी जल रही है उसकी आंच में गिर जाता है, आग में टपकने लगता है, धीरे धीरे आग में टपकने, उसको रोका नहीं जाता है, वो टपकना शुभ माना जाता है, तो वो टपकने लगता है। उस समय चारों ओर इकट्ठे लोग खुशी से नाच उठते हैं और जोश में चिल्लाते हैं, पोंगलो पोंगल। तो कहने का मतलब क्या है, आग में टपकना यानी कि पोंगल मन गया, त्योहार हो गया। और जैसे ही सब लोग ये देखते हैं खुशी से पोंगल पोंगल चिल्लाने लगते हैं। उन्हें प्रसन्नता होती है कि सूर्य और अग्नि ने पोंगल का भोग स्वीकार कर लिया। लोग अपने पास पड़ोस में पोंगल बांटते हैं, यानी कि सूर्य भगवान ने दिन में पकाया गया आंगन में धूप में रख के, तो सूर्य भगवान और अग्नि भगवान ने, अग्नि के जो देवता हैं उन्होंने उनका चढ़ाया भोग स्वीकार कर लिया, यानी उफन के वो नीचे की तरफ आ गया तो उन लोगों ने स्वीकार कर लिया है। उसके बाद मित्र और सगे संबंधी सब मिलकर बढ़िया भोजन करते हैं। पोंगल के दिन हर तमिल भाषी, चाहे वो भारत के किसी कोने में रहता हो, अपने घर पहुंचने की कोशिश करता है। विवाहित लड़कियां पोंगल मनाने अपने मायके आती हैं। तो जैसे सभी त्योहार, कोई भी, भाई हम लोग हम लोग के परिवार में बहुत से लोग कहीं बाहर रहते हैं, तो क्या होता है, कोई भी फेस्टिवल हो तो घर जरूर आते हैं। लड़कियां जो शादीशुदा होती हैं वो मायके आती हैं कुछ त्योहारों में। तो उसी तरह पोंगल में भी तमिल में यही होता है। तमिल में जितने भी लोग बाहर होते हैं तमिलनाडु में, वो सभी जो है वापस अपने घर आने की कोशिश करते हैं। वो घर आ जाते हैं। फिर उसके बाद क्या होता है कि वो जो है जितनी भी विवाहित लड़कियां होती हैं वो भी अपने घर पर आती हैं। तीसरे दिन मंटू पोंगल मनाया जाता है। तमिल भाषा में मांडू गाय बैलों को कहते हैं। मांडू का अर्थ है धन, यानी कि इस दिन गाय बैलों का पूजन होता है। भाई पहले क्या होता था, धन संपत्ति के नाम पर गाय बैलों को ही माना जाता था। तो तीसरे दिन अब क्या होता है, मांडू गोपाल, मांडू पोंगल होता है। तो मांडू का मतलब होता है गाय बैल, और गाय बैल क्या होते हैं, किसानों के लिए धन संपत्ति, संपत्ति होते हैं वो। अगर उनको कुछ हो जाए तो किसान बहुत परेशान हो जाते हैं, तो इसलिए वो बहुत ही ज्यादा कीमती होते हैं किसानों के लिए।
पुराने समय में गाय बैल ही हमारी संपत्ति थे। मांटू पोंगल के दिन गाय बैलों को अच्छी तरह नहलाया जाता है। लोग उनकी सींगों को रंगते हैं। अच्छा, खूब सफाई, उनको पूजा होनी है, साफ सफाई अच्छे से नहला के उनकी जो सींग होती है गायों गायों बैलों की, उनको रंग दिया जाता है और उन्हें रंगीन कपड़ों से सजाते हैं। लोग उनके गले में फूल मालाएं पहनाते हैं तथा उन्हें गुड़ और अच्छी अच्छी चीजें खिलाते हैं, मतलब उनको अच्छा अच्छा भोग खिलाते हैं। शाम को मैदान में बैलों को दौड़ाया जाता है। चौथे दिन कांडुम पोंगल होता है। अब चौथा दिन आ गया, तीसरे दिन हो गया, ठीक है, पहले दिन भोगी, फिर पोंगल, मांडू पोंगल और अब क्या है, कांडुम पोंगल। खाना बांध कर पूरा परिवार घर से बाहर निकल जाता है। अभी लोग क्या है, पिकनिक करने जैसे बोलते हैं ना, खाना बनाया और उसको बांधा और बाहर गए। जगह जगह मेले लगते हैं, लोग मेलों में घूमते और यह या आसपास स्थान देखने के लिए चल पड़ते हैं। मतलब वो दिन क्या होता है, आउटिंग का होता है। कांडुम पोंगल का मतलब क्या है, हम बाहर जाएंगे, मेले जाएंगे, इधर उधर घूमेंगे, आउटिंग करेंगे, उस दिन का रहता है। इस तरह चारों दिन लोग अपने दैनंदिन कामों से छुट्टी लेकर इस त्योहार का आनंद लेते हैं। तो जो भी उनका दैनिक रूटीन होता है उससे वो छुट्टी ले लेते हैं और वो अपना त्योहार मनाते हैं चार दिन। तो इस तरीके से ये चार दिन हुआ। खेती से संबंधित यह त्योहार पूरे भारत में किसी न किसी रूप में मनाया जाता है। गुजरात से लेकर बंगाल तक लोग इसे संक्रांति के नाम से जानते हैं। जैसे यूपी बिहार के साइड में आप देखोगे तो इस दिन इसको संक्रांति बोला जाता है। गुजरात में ये सब जगह मकर संक्रांति के नाम से जाना जाता है। उत्तर भारत में संक्रांति पर स्नान का महत्व है, गंगा स्नान का बहुत महत्व है उस दिन। गंगा, यमुना, नर्मदा, क्षिप्रा आदि नदियों में लोग स्नान करते हैं। चावल और मूंग की दाल की खिचड़ी बनाकर खाते खिलाते। तो मकर संक्रांति के दिन, मकर संक्रांति को खिचड़ी का त्योहार भी कहते हैं, क्योंकि उस दिन जो है उड़द की दाल और मूंग की दाल की खिचड़ी जरूर बनती है। ये बहुत ही क्या कहते हैं शुभ माना जाता है, उस दिन ये बोला जाता है। जब बिहार में दही चूड़ा खाया जाता है और क्या कहते हैं उत्तर भारत में आप जाएंगे तो ये उड़द की दाल और मूंग की खिचड़ी बनाई जाती है, ये शुभ होता है। इसी खिचड़ी का दान भी दिया जाता है, घर में हम लोग बना के भी खाएंगे और दान में भी देंगे, ये बहुत जरूरी होता है। महाराष्ट्र में ये तिलगुड़ का त्योहार होता है। महाराष्ट्र में क्या बनाया जाता है, तिलगुड़ का त्योहार इसको बोलते हैं। तिल स्नेह का प्रतीक है और गुड़ मिठास का है। लोग एक दूसरे को तिलगुड़ देकर कहते हैं तिल गुड़ धनिया गो, गोड़ बोला, अर्थात तिल और गुड़ खाओ और मीठा बोलो, यानी कि आप गुड़ गुड़ खाओ और अच्छा मीठा मीठा बोलो।
पंजाब में संक्रांति के दिन पहले लोहड़ी का त्योहार मनाते हैं। लोहड़ी का अर्थ है छोटी या छोटी संक्रांति, यानी कि जिस दिन ये संक्रांति मनाई जाती है उससे ठीक एक दिन पहले लोहड़ी का त्योहार होता है। क्यों होता है उसको लोहड़ी इसलिए बोलते हैं क्योंकि उसको बोलते हैं, लोहड़ी का मतलब होता है छोटी, और एक दिन पहले का मतलब हुआ छोटी संक्रांति। तो इस तरीके से पंजाब में लोहड़ी भी संक्रांति से रिलेटेड, पोंगल से, तिलगुड़ दुनिया से, इन सब से रिलेटेड हो जाती है। लोग अपने घर के बाहर आंगन में या चौराहे पर लकड़ियां जमा करते हैं। संध्या के बाद स्त्री पुरुष बच्चे यहाँ वहां इकट्ठा होते हैं और लोहड़ी जलाते हैं। तो लोहड़ी के दिन क्या होता है, घर के चौहार बाहर पे लकड़ियां इकट्ठा करते हैं और शाम को उसमें रेवड़ी, फर और क्या कहते हैं आपका जिसको बोलते हैं धान के बाली, ये सब चीजें आग में डाल के उसकी पूजा करते हैं, लकड़ी जलाते हैं और उसके फेरे लिए जाते हैं। तो लोहड़ी का त्योहार पंजाब में इस तरीके से मनाया जाता है। नई फसल का मक्का आग में डाला जाता है। हमने आपको बोला ना कि वो जो धान है वो मक्का है, पता ना जिसे हम लोग पॉपकॉर्न बनाते हैं, मक्का कैसे होता है, पॉपकॉर्न बनता है ना, तो वही वही जो नया फसल का होता है वो डालते हैं उसमें। यह खील की तरह फूल उठता है, खील जैसे बनता है फूल उठता है। लोग मक्के की फूली खील और तिल की रेवड़ियां बांटते हैं, रेवड़ियां भी उसमें डाली जाती हैं और लोगों को मीठे के तौर पर रेवड़ियां बांटी जाती हैं। आपस में प्रेम से मिलते हैं। अरुणाचल प्रदेश में पानुच का त्योहार भी इसी समय मनाया जाता है। आप देखिए संक्रांति के दिन अरुणाचल प्रदेश में पानुच का त्योहार मनता है। अब देखिए एक ही दिन पे हर जगह अलग अलग नाम से त्योहार मन रहे हैं, मगर ये सभी फसल से रिलेटेड है। देखिए ये ध्यान रखिएगा। विविधता में एकता भारत की विशेषता है। एक ही त्योहार को लोग विविध रूपों से मनाकर भारत की सांस्कृतिक एकता को मजबूत बनाते हैं। यानी कि एक ही त्योहार अलग अलग नामों से हर जगह मनाया जा रहा है और ये सभी खेती से रिलेटेड है। तो ये क्या है, विभिन्नता में एकता का। हमने चैप्टर पढ़ा पोंगल, ये गद्य में निबंध विधा में लिखा गया था, ये संकलित था, यानी कि ये बनाया गया था कि किस कहीं से था, इसको लिया गया था। संकलित मतलब कहीं पर लिखित होता है उसे हम बुक में डाल देते हैं। किसने है अनोनमस रहता है, नहीं पता रहता कि किसने और कैसे किया। तो ये जो चीजें हैं हमने पढ़ी कि पोंगल त्योहार कैसे मनाया जाता है, चार दिन का त्योहार होता है। वही त्योहार हर स्टेट में अलग-अलग नाम से मनाया जाता है, लेकिन वो सब में एक बात ये थी कि ये सभी जो नई फसल होती है उसी से रिलेटेड रहता है। हर जगह नई फसल कटती है तो उसी से रिलेटेड ये त्योहार रहता है। तो हमने बहुत ध्यान से देखा, समझा। अब इस पे जो प्रश्न उत्तर पूछे गए हैं, तो जो ये प्रश्न उत्तर आपके सामने रखे जाएंगे, ध्यान रखिए कुछ तो पार्ट से रिलेटेड रहेंगे, लेकिन बहुत कुछ चीजें ऐसी होंगी जो आपको खुद सर्च करनी होंगी।
आप उसके लिए अपने बड़ों की सहायता ले सकते हैं, पुस्तकों की सहायता ले सकते हैं, और आज तक तो इंटरनेट बहुत ही है, तो इंटरनेट की भी सहायता ले सकते हैं। तो जो हम आपको बता रहे हैं वो सिर्फ आपके एक आइडिया के लिए है कि आप आइडिया ले सकते हो कैसे करें, लेकिन कोशिश करना कि थोड़ा आप और सर्च करो। तो देखिए, हम जितना जानने की कोशिश करते हैं हमारी नॉलेज उतनी ही बढ़ती है, इसलिए पढ़ते रहिए, आपकी नॉलेज बढ़ती ही रहेगी। चलिए देखते हैं इसके प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न, पोंगल का त्योहार अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग नामों से मनाया जाता है, पाठ के आधार पर तालिका बनाइए। तो पाठ पर जहां अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग नाम से दिया गया है, हम उसी हिसाब से बनाएंगे। अब देखिए, जैसे यहाँ दिया है, महाराष्ट्र में उसे तिल गुड़ धनिया बोलते हैं, पंजाब में लोहड़ी बोलते हैं, गुजरात, बंगाल और उत्तराखंड, अब जो गुजरात बंगाल में हम संक्रांति बोलते हैं और उत्तराखंड में इसे संक्रांत बोलते हैं। ये अलग-अलग स्टेट्स में अलग-अलग नाम हो रहे हैं, तो ये चीजें आपको करनी है। अब इसके अलावा आप और स्टेट्स की जानकारियां भी कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो कलेक्ट करिए और इसके कुछ और नाम ऐड करिए, उनमें और बनाइए। तो देखिए, आप जितना ज्यादा जानकारी कलेक्ट करेंगे आप उतनी चीजों को जान पाएंगे, समझ पाएंगे, आपके ज्ञान में वृद्धि होगी। तो ये कुछ हमने आपको दिए हैं, कुछ आप खुद सर्च करके इनके आगे ऐड ऑन करिए। नेक्स्ट क्या है, पोंगल चार दिनों तक मनाया जाता है, प्रत्येक दिन की मुख्य क्रियाकलाप बताओ। तो चार दिन पहले बनाया था, पहला दिन भोगी, दूसरा दिन पोंगल, फिर मांडू पोंगल, फिर कांडुम पोंगल। तो चार दिन ये त्योहार मनाया जाता है। तो इन चारों दिन में हम अलग-अलग लिखेंगे क्या क्या होता है। जैसे पहले दिन क्या होता है, सफाई होती है। दूसरे दिन क्या होता था, पोंगल का त्योहार पूरा मनाया जाता था, खीर बनाई जाती है उसकी, गन्ने के रस में चावल पकाया जाता है, अंगीठी पे रख के टपकाया जाता है उसको, वो पूरा होगा। फिर तीसरे दिन क्या होता है आपका मांडू पोंगल, यानी गाय बैलों को नहलाया धुलाया साफ किया जाता है, उनको अच्छा अच्छा भोजन दिया जाता है, उनकी सेवा भाव, उनका पूजा किया जाता है। फिर उसके बाद चौथा दिन होता है कांडुम पोंगल। कांडुम पोंगल क्या होता है, सब लोग खाना वाना पहन के आसपास मेले होते हैं या कहीं पर भी किसी भी दूसरे स्थान में घूमने के लिए चले जाते हैं। तो ये चारों दिन को आप अलग-अलग करके लिखेंगे। जैसे यहाँ पे दिया है, पहला दिन क्या दिया हुआ है, भोगी पोंगल के रूप में मनाया जाता है। पहला दिन किसे मनाया जाता है, भोगी पोंगल के रूप में। इस दिन घर की साफ सफाई की जाती है। संध्या के समय सभी बच्चे ढोल बजाते हैं और खुशियां मनाते हैं। तो वो ढोल बजा के खुशियां, जो जो मेन चीज होती है वो चीज आपको लिखनी है। फिर दूसरा दिन पोंगल का होता है। स्त्रियां प्रातःकाल उठकर घर के बाहर रंगोली बनाती हैं। सभी नहा धोकर नए कपड़े पहनते हैं। घर के आंगन में नए बर्तन में पहली फसल के चावल और गन्ने का रस मिलाकर पोंगल बनाया जाता है। इसे तब तक पकाया जाता है जब तक यह चूल्हे से ना गिरे। इस प्रसाद को रिश्तेदारों और पड़ोसियों के साथ मिलकर खाया जाता है। तो जो कार्यकलाप हो रहे हैं वो आपको लिख रहे हैं यहाँ पे। तीसरा दिन मंटू पोंगल। मंटू पोंगल में के नाम से जाना जाता है। इस दिन सुबह उठकर अपने गाय बैलों को नहलाकर सजाया जाता है, इनके सींगों को रंगा जाता है। हमने बताया तो सजाना मतलब सींगों को रंगते हैं, उनको कुछ अच्छे अच्छे नए जैसे गले में पहनते हैं, कुछ अच्छी नई घंटियां ला दी गई, कुछ हो गया तो वो चेंज कराई जा सकती हैं। उनकी पूजा की जाती है तथा लोग उन्हें गुड़ तथा अन्य पौष्टिक चीजें खाने के लिए देते हैं, क्योंकि वो हमारी धन संपत्ति, हम केयर करेंगे तभी तो वो अच्छे रहेंगे। तो कोई जो भी चीज प्रीशियस होती है उसको हम हमेशा संभाल के रखते हैं, अच्छे से रखते हैं, केयर करके रखते हैं, तो उसी तरीके से गाय बैलों को भी रखा जाता है। चौथे दिन को कांडुम पोंगल के नाम से जाना जाता है। इस दिन पूरा परिवार मेले में जाता है तथा पूरा दिन परिवार के साथ लोग मेलों का आनंद उठाते हैं। तो बाहर आ जाते हैं, घर में खाना बना के बांध के लेके जाते हैं, ये सब भी आप लिख सकते हो। तो ये जो चार दिन का त्योहार पोंगल का बनाया जाता है, इसे इसी तरीके से आप अलग-अलग पैरा में विस्तृत करेंगे। याद रखिए हेडिंग डालकर करिएगा तो ये आइडेंटिफाई रहता है। जहां पर अगर पूछा जाता है आपसे विस्तृत वर्णन पूछा जा रहा है तो विस्तृत वर्णन के लिए आप हेडिंग्स की सहायता ले सकते हैं। नेक्स्ट, भारत एक कृषि प्रधान देश है, इस बात को सिद्ध करने के लिए दो उदाहरण दो। तो क्या है, आप कृषि प्रधान देश हैं, तो सबसे बड़ी यही है कि कृषि पे आधारित जो त्योहार मनाए जाते हैं वो सभी स्टेट में मनते हैं, लेकिन सब अलग-अलग नाम से मनते हैं। हम्म, हमने ये चीज आपको ये भी बताया था। और यहाँ पर जो है आप मानेंगे हमारी जितनी भी जनसंख्या है उसका 70% लोग जो है खेती करते हैं। खेती ज्यादा मतलब आप मान लीजिए पूरी जनसंख्या का 70% लोग खेती पर ही डिपेंडेंट है, खेती से ही अपना खेती करते हैं और उसी से रोज आप रोजी रोटी चलाते हैं। क्या दिया, भारत एक कृषि प्रधान है, इसके दो उदाहरण मुख्य हैं। एक तो यह कि भारत के अधिकतर त्योहार कृषि पर आधारित होते हैं, हमने आपको बताया जितने भी आप लेंगे बहुत हद तक त्योहार जो है वो कृषि पर आधारित है। और दूसरा यह कि भारत के 70% लोग कृषि करते हैं, इसी कारण भारत कृषि प्रधान देश कहलाता है। तो यहाँ पर सोचिए 70% लोग, आप 50 भी नहीं बोलेंगे, 70% लोग खेती पे, यानी कि कृषि प्रधान देश ही तो बोला जाएगा, जहां पर जा, जो चीज ज्यादा तौर पर की जा रही है तो ज्यादा तौर पर कृषि की जा रही है तो कृषि प्रधान देश हो गया। अब जैसे ऑयल रिफाइनरी पे जो बेस रहते हैं तो वो कहाँ पर आपके हो जाएंगे, जहाँ पे ऑयल ज्यादा मिलते हैं तो वो ऑयल बेस्ड रिफाइनरी पे रहते हैं। तो इस तरीके से अलग हर, हर देश की इकोनॉमी किसी ना किसी चीज पे बेस्ड रहती है, तो उसी तरीके से भारत की इकोनॉमी मोस्टली जो है खेती पर ही बेस्ड है, क्योंकि यहाँ पे तरह तरह की चीजें उगाई जाती हैं। नेक्स्ट है, तुम्हारे प्रदेश में कौन कौन से त्योहार मनाए जाते हैं, तुम्हें कौन सा त्योहार सबसे अच्छा लगता है। तो अब ये देखिए, ये वाला जो क्वेश्चन पूछा गया है आपसे, आप सब लोग अलग-अलग स्टेट्स में रहते हैं, तो कोई कहीं, कोई गुजरात में है, कोई महाराष्ट्र में है, कोई क-, कोई कहीं पे भी हो सकता है, अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, कोई भी आप हर उत्तर प्रदेश, बिहार, तो जम्मू एंड कश्मीर, आप कहीं पर भी, आप सब जगह, तो सबके स्टेट में अलग अलग त्योहार मनाए जाते हैं। तो आपके इसमें कौन कौन से मनाए जाते हैं वो, और आपको कौन सा त्योहार सबसे अच्छा पसंद है तो वो। तो अब यहाँ पे क्या होगा, सभी के आंसर्स अलग अलग होंगे। क्यों? क्योंकि भाई आप सभी अलग अलग स्टेट में रहते हो, सबके अलग अलग त्योहार होंगे। लेकिन आपको जो त्योहार, अब किसी को होली पसंद हो सकता है, किसी को दिवाली पसंद हो सकता है, किसी को लोहड़ी पसंद हो सकता है, किसी को क्रिसमस पसंद हो सकता है, तो सब अलग अलग सबको पसंद होते हैं, तो सबके आंसर्स भी अलग अलग होंगे। तो लेकिन हम आपको सिर्फ एक आइडिया दे रहे हैं कि आप इसको लिखोगे कैसे, लेकिन उसके अंदर जो चीजें लिखनी है वो आप अपने हिसाब से लिख लेना, ठीक। तो क्या होगा, अब जैसे मैं दिल्ली का निवासी हूं तो आप लोग कहीं और लिख सकते हो, आप लिख सकते हो मैं हैदराबाद में रहता हूं, हम्म, दूसरा कोई लिख सकता, लिख सकता है मैं मुंबई में रहता हूं, तो या आप सबके इस यहाँ पे अलग हो जाएंगे। फिर उसके बाद आएगा यहाँ होली, दिवाली, लोहड़ी, पोंगल, क्रिसमस, ईद, दशहरा आदि त्योहार बड़ी धूमधाम से मनाए जाते हैं। तो आपके स्टेट में जो जो भी मनाए जाते हैं वो आप लिखोगे। फिर मुझे इनमें से दिवाली बहुत पसंद है। दिवाली की रौनक बहुत पहले से ही आरंभ हो जाती है। हर घर में इसे लेकर खास उत्साह, उत्साह होता है। तो अब जैसे हमने यहाँ पर लिखा दिवाली से रिलेटेड, अब जैसे मान लीजिए आप महाराष्ट्र में रहते हो तो आप मुंबई में रहते हो, तो मुंबई मुंबई में क्या होगा, आप बोलोगे कि मुझे जो है गणेश उत्सव बहुत पसंद है। गणेश उत्सव जो है आपका दस दिन का रहता है, त्योहार रहता है, वो उसकी तैयारी, गणपति जी को घर पे लाना करना, ये सब चीजें जो त्योहार में आप लोग करते हो उसे आप पूरा डिफाइन कर दोगे। हम्म, इस तरीके से होगा। अब जैसे कुछ लोगों को क्रिसमस ज़्यादा पसंद है तो क्रिसमस से पहले की जो तैयारियां तैयारियां होती हैं, क्रिसमस आपका तीन, वही भी तीन से चार दिन को त्यौहार रहता है, पहले रहता है, बाद में रहता है, लोग आते हैं घर में मिलने, आप लोग जाते हैं, केक्स बनते हैं, आपके स्वीट्स बनते हैं, एक दूसरे को गिफ्ट दिए जाते हैं और क्रिसमस ट्री सजाया जाता है, तो बहुत सारे चीज़ें होती हैं, तो उसको उसी उसी प्रोसीजर में आप लोग लिख सकते हैं। फिर घर में साफ सफाई की जाती है। दिवाली दिन, दिवाली वाले दिन सुबह से ही घर के में कई तरह के मिष्ठान बनाए जाते हैं। लोग संबंधियों के साथ उपहारों तथा मिठाइयों का आदान प्रदान करते हैं। रात को घर दीपों से सजाया जाता है, रोशनी रहती है, लाइटिंग रहती है, तो उसी तरह रात में कैसे कैसे करते हैं वो भी आप बता सकते हो। रात में रौनक देखने वाली होती है, ऐसा लगता है मानो आसमान के तारे कुछ समय के लिए जमीन पर आ गए हैं। मिठाई, पटाखे, प्रेम, प्रकाश सभी ही तो होता है इसमें, इसलिए यह मेरा प्रिय त्योहार है। तो आप लोग को क्यों क्यों कैसे कौन कौन सा त्योहार पसंद है उसे उसी तरीके से आप डिफाइन करोगे। मेन त्योहार वाले दिन क्या हो रहा है, उससे पहले क्या करते हैं या उस त्योहार के बाद क्या करते हैं, सब चीजें मनाइए। और आपको क्यों अच्छा लगता है, जैसे क्रिसमस अच्छा लगता है तो क्रिसमस क्या है, क्रिसमस ट्री की वजह से बहुत अच्छा लगता है।
फिर नेक्स्ट पार्ट में खेती से जुड़े अनेक शब्द आए हैं, तुम खेती या बागबानी से जुड़े कुछ और औजारों के नाम बताओ। खेती में जो जो औजार होते हैं, जैसे कि आपका हल चलता है, खुदाल है, फावड़ा है, बेलचा है, बहुत चीजें होती है। तो यहाँ पर क्या है, खुरपी, फावड़ा, कुदाल, बेलचा, हल, तो ये सभी खेती के दौरान यूज किए जाते हैं, उनको आप देंगे। अब क्या है नेक्स्ट आपका, पोंगल के दिन घर आंगन को रंगोली से सजाते हैं। रंगोली बनाने के लिए किन किन चीजों का प्रयोग किया जाता है, सूची बनाओ। आप रंगोली हम कैसे हम लोग बनाते हैं, पहले एक चौक से खांचा बनाएंगे, रंग चाहिए उसके लिए, फूल भी लगते हैं, और कभी-कभी आप छन्नी का इस्तेमाल करते हो, तो जो जो चीजें आपको चाहिए वो वो आप कर सकते हो। तो यहाँ क्या दिया है, रंगोली में भरने के लिए अलग-अलग रंगों तथा एक चौक की आवश्यकता होती है जिससे डिजाइन बनाया जा सके। लोग फूलों, दीपों तथा लकड़ी के बुरादे का भी प्रयोग करते हैं, लकड़ी के बुरादे की भी रंगोली बनती है, तो वो सब चीजें भी उसमें लगते हैं। आप भी जिस तरीके से आप हो सकता है कुछ लोग चावल से बनाते हैं, दालों से बनाते हैं, वो भी आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। नीचे दी गई जगह पर रंगोली की डिजाइन बनाइए। अब देखिए हमने आपके लिए यहाँ पर बनाई है, आप अपने खुद जो है डिजाइन बना सकते हैं। आपके उसमें कॉपी में लीजिएगा और खुद अपने उससे एक अच्छी सी डिजाइन बनाइएगा और उसे कलर करिएगा खूब ब्राइट कलर से। नेक्स्ट है, पाठ में ऐसी अनेक चीजों के नाम आए हैं जिन्हें खाने पीने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। बताओ इनका प्रयोग किन पकवानों में होता है। खाने पीने की बहुत सी चीजों का नाम हमने चैप्टर में सुना, तो कैसे कैसे होता है। जैसे क्या है, चावल। चावल का, अब चावल की बताया था ना, गन्ने के रस में चावल पकाया जाता है, चावल आया था। तो चावल कहाँ कहाँ इस्तेमाल होगा भाई, हम लोग उबाल के तो चावल, दाल चावल खाते ही खाते हैं, उसके अलावा कहाँ इस्तेमाल होगा। तो इसमें क्या दिया है, खीर बनती है, इडली है, डोसा है, पुलाव है, ये सब चीजें बनती हैं। फिर है हल्दी। हल्दी हर तरीके, जैसे सब्जी बनती है हम लोग दाल में डालते हैं, और भी बहुत से व्यंजन बनते हैं, उन सब में पड़ता है। तो हर प्रकार की दाल, सब्जी, मीट से बनने वाले व्यंजन और सूप, इन सभी में हल्दी पड़ती है। गुड़, गुड़ से गुड़ से क्या क्या बनता है, गुड़ किसमें बनता है, खीर, गुलगुले और पट्टी। पट्टी होती है ना, जो लाई से भी बनती है, मूंगफली से बनती है, मेवे मिला के भी पट्टी बनती है, गुड़ में पका के उसको जमाया जाता है, तो वो उन सब चीजों में बनती है। मक्का, मक्का मतलब जो हम लोग पॉपकॉर्न खाते हैं ना, उससे पहले वो जिसे आप लोग स्वीट कॉर्न कहते हैं, वो मक्का कहा कहलाता है। तो वो मक्के से क्या क्या बनता है, रोटी बनती है, उसको पीस दीजिए, उसकी रोटी बनाई जाती है। सरसों के साग के साथ मक्का जब बनता है, सरसों का साग बनता है, तो उसमें भी मक्का डाला जाता है, मक्के का आटा थोड़ा सा मिलाया जाता है। सूप बनता है मक्के का, आप मक्के का चीला बनता है, हम्म, मक्के को पीस दीजिए, उसका चीला बन सकता है। स्वीट कॉर्न बॉयल करके हम लोग खा सकते हैं, तो बहुत तरीके हैं उसके। पॉपकॉर्न सबसे फेमस है, पॉपकॉर्न खाते हैं हम लोग। गन्ना, गन्ना से क्या बनता है, गन्ने के रस से खीर बनाई जाती है, गन्ने के रस से गुड़ बनता है, और गुड़ तो बहुत जगह इस्तेमाल करते हैं हम लोग। तो गन्ने का इसमें इस्तेमाल होता है। दूध, दूध किस किस में इस्तेमाल करते हैं हम लोग? खीर है, पनीर है, मिल्क केक है, बर्फी है। मिठाई तो एकदम दूध से ही बनती है हर जगह, पूरा का पूरा वो। फिर तिल, तिल किस किस चीज में पड़ता है? तिल हम लोग जानते हैं मिठाई में डालते हैं, आपका गुलगुले बनाते हैं उसमें डालते हैं, पट्टी बनती है, तो बहुत सी चीजों में तिल का इस्तेमाल किया जाता है। तो देखिए ये ऐसी चीजें थी जो चैप्टर में आई थी, अब उनके अलावा वो चीजें कहाँ इस्तेमाल करी जाती हैं वो हमने आपको बता दी। तो यहाँ पर ये पूरे चैप्टर के प्रश्न उत्तर हमने आपको बताए। देखिए ये चैप्टर भी बहुत मजेदार था, इसके क्वेश्चन आंसर सॉल्व करना भी बड़ा मजेदार लगा हमको। I hope आपने भी इंजॉय किया होगा। Thank you, bye bye.